तो kaiju no 8 का चैप्टर 115 आ गया है और नहीं मरा kaiju no 9, जिंदा है। और जो हमारी दो प्रेडिक्शन थी ना वो बिल्कुल सच साबित गई है। कैसे गई है इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो मेरा नाम है देवराज और आप देख रहे हैं DVRJ Prime चैनल। तो चलिए चैप्टर 115 को अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। चैप्टर के स्टार्टिंग पैनल में हमें इटामी को दिखाया जाता है जो कि कंट्रोल रूम के मेंबर से पूछते हैं आखिर kaiju no 8 की क्या स्टेटस रिपोर्ट आ रही है, और वो लोग बताते हैं कि kaiju no 8 के कोई वाइटल्स नहीं आ रहे, इसका मतलब kaiju no 8 गयो। तभी एकदम से kaiju no 9 मीना से कहता है, मैंने तुमसे कहा था ना कि मेरे अंदर से कोई भी बाहर नहीं निकल सकता, भले ही वो मिराई के एरा का डाई काइजू ही क्यों ना हो। उसके समय से फर्क नहीं पड़ता, उसकी ताकत से फर्क नहीं पड़ता, यहाँ तक कि मैं भी अपने अंदर से बाहर नहीं निकल पाया हूँ। तो डिफेंस फोर्स की एक कमांडर मेरे अंदर से बाहर निकलकर भला क्या ही साबित करना चाहती है। तो देखो भाई, मानता हूँ मेरी थ्योरी गलत गई, आप में से कुछ लोगों की भी थ्योरी गलत गई, मरा नहीं ये बंदा, मरने का नाम ही नहीं ले रहा। देखो हो सकता है फ्यूचर में ये आगे जाके मरे क्योंकि ये विलन है, तो हाँ भाई इसका मरना जरूरी है, लेकिन मरते समय ना ये पूरी डिफेंस फोर्स को लेके जाएगा। इतना चालू काइजू मैंने आज तक कहीं नहीं देखा। हाँ तो फिर मीना उससे कुछ नहीं कहती और उसकी आंखों में आंखें डालकर कहती है,
I love you.
अच्छा ठीक है ये लास्ट था, अब कोई भी ऐसा मीम नहीं आने वाला, नहीं आएगा अब कोई भी। अच्छा ठीक है, फिर मीना अपने थोड़े फ्लैशबैक को याद करती है कि वो हमेशा से ऐसे ही रहा है, किसी डिफेंस फोर्स मेंबर की बात कर रही है वो, याद रखना। वो हमेशा से मेरी कमियों को पूरा करता आया है और जो भी रुकावटें मेरे सामने आती थी वो उन सभी छोटी मोटी रुकावटों को साफ कर देता है ताकि मैं उस रुकावट से टकरा सकूं जिसको कोई नहीं हरा सकता। तो हाँ भाई लोगों, मीना होशिनो की बात कर रही है और होशिनो वहां पर आ भी जाता है blade cutting technique sixth form strata strike के साथ, और वो kaiju no 9 के कई सारे टुकड़े कर देता है। होशिनो को वहां पे देखकर कंट्रोल रूम के सभी लोग काफी ज्यादा खुश थे। तभी कोनोगी होशिनो को अपने पीछे देखने के लिए कहती है, तो उसके पीछे आ जाता है kaiju no 9, जिसने खुद को काफी जल्दी से हील कर लिया है या फिर उसकी स्पीड कुछ ज्यादा ही तेज हो चुकी है, क्योंकि जब मीना उसके ऊपर शूट करती है तो वह काफी तेजी के साथ उसके शूट को डॉच करता है, जिससे ये चीज तो साबित हो चुकी है कि हाँ kaiju no 8 की स्पीड काफी ज्यादा तेज हो चुकी है, बिल्कुल टर्बो ग्रैनी की तरह। और अगर आपको नहीं पता आखिर टर्बो ग्रैनी कौन है तो मैंने अपने सेकंड चैनल पर Dandadan मांगा को एक्सप्लेन करा है पूरी Turbo Granny Arc को, जिसमें आपको ये भी पता चल जाएगा कि आखिर कौन है टर्बो ग्रैनी। और मैं सच बता रहा हूँ बहुत तेज है ये। Back to the topic, Hoshino Konogi को इनिशिएटेड फेज 2 को फेंकने के लिए कहता है और जब तक इनिशिएटेड फेज 2 आ रहा है होशिनो kaiju no 10 से कहता है, देखो इस बार हमारा ये अपोनेंट पहले के काइजू से काफी ज्यादा ताकतवर होने वाला है, तो हमें इसमें पूरी जान लगा देनी है। और होशिनो की इस बात पर काइजू 10 भी एग्री करता है। और जब वहां पर इनिशिएटेड फेज 2 आ जाता है तो होशिनो उसमें से अपनी कटानाज निकालकर kaiju no 9 के ऊपर स्लैश करता है, लेकिन kaiju no 9 अपनी सिर्फ दो उंगलियों से एक लेजर टाइप अटैक को चार्ज करके होशिनो के अटैक को डिसमिस कर देता है। और ऐसी चीज तो कोई एलियन ही कर सकता है, तो हाँ भाई मेरे ख्याल से kaiju no 9 एक एलियन ही है। देखो भाई ये तो मैं अपनी प्रेडिक्शन से कह रहा हूँ, इससे सीरीज का कोई भी लेना देना नहीं है, क्या पता फ्यूचर में ऐसा हो।
हाँ तो फिर होशिनो के अटैक के बाद काइजू नंबर नाइन अपने पीछे से एक बहुत बड़ा ऑर्गन बाहर निकालता है और उस ऑर्गन से होशिनो के ऊपर अटैक करता है, लेकिन होशिनो उस अटैक से बच जाता है। पर जो उस अटैक से बर्बादी फैली है ना, अगर वो अटैक होशिनो को लग गया होता तो होशिनो का काम वहीं पर खत्म। उसके बाद होशिनो मीना से कहता है कि वह काइजू नंबर नाइन को देख लेगा, वह काफका पर फोकस करे उसको ठीक करने के लिए। ठीक करने का मतलब उसको लेके जाए उस चैम्बर में जहां पर उसके कोर को ठीक किया जा सकता है। आपने एनिमे में तो देखा ही होगा। लेकिन मीना इसके लिए नहीं मानती क्योंकि होशिनो को नहीं पता इस समय काइजू नंबर नाइन कितना ताकतवर हो चुका है। लेकिन होशिनो कहता है मैं जानता हूँ कमांडर मीना, मैं यहाँ पर अकेला नहीं हूँ जो कि इससे फाइट करेगा, एक और बंदा है जो कि फाइट को ज्वाइन करने के लिए आ रहा है। मैं फटाफट से गैस करके बताऊँ कौन है वो बंदा जो आया है। नहीं पता? चलो मैं ही बता देता हूँ। वहां पर आ जाता है कमांडर Narumi और वो आते ही कहता है तू कटोरा कट, तुझे सच में लगता है कि मुझे तेरे जैसे बंदे से खुद को इंट्रोड्यूस कराने की जरूरत होगी? और भाई ये तो होशिनो की बेइज्जती हो गई गंदे वाली। लेकिन मजे वाली बात यह है कि थर्ड डिवीजन के वाइस कैप्टन और फर्स्ट डिवीजन के कमांडर साथ मिलकर काइजू नंबर नाइन से फाइट करेंगे। और हाँ भाई ये बैटल सच में काफी ज्यादा कमाल की होने वाली है, लेकिन इसमें हमें कमांडर Narumi और होशिनो की फुल पोटेंशियल नहीं देखने को मिलेगी क्योंकि इस समय उन दोनों के ही सूट ओवरहीट हो चुके हैं और उन दोनों के नोज से ब्लीडिंग हो रही है। पर हाँ इस बात की तो उम्मीद थी कि इन दोनों में से एक वीना को आकर बचाएगा और उसको बचाया भी किसने, होशिनो ने। और मैंने तो इस चीज की प्रिडिक्शन बहुत पहले ही कर ली थी और आप लोगों के comment भी मैंने इस वीडियो के अंदर अच्छे से मेंशन करे हैं, अगर नहीं देखी तो जाके देख लेना। वीडियो किस वीडियो की बात कर रहा हूँ मैं, क्या सोच रहे हो तुम लोग? तो हाँ भाई अब समय आ चुका है अलविदा कहने का। और अगर आपने इस वीडियो के अंदर सात सौ लाइक और डेढ़ सौ comment कर दिए तो मैं अगली वीडियो में आपके सभी कमेंट्स को मेंशन करूंगा। बस ये मत पूछते रह जाना भाई तू नेक्स्ट पार्ट कब ला रहा है ये बता। भाई चैप्टर आएंगे ना तभी लाऊंगा वीडियो, ठीक है? अरे भाई मेरे थोड़ी ना कनेक्शन सुइसा कंपनी के साथ से, भाई जल्दी से चैप्टर ला। अरे उनकी मर्जी होगी वो डाल देंगे और हम एक्सप्लेन कर देंगे, आपको समझा देंगे। और क्या यार, इतनी छोटी सी बात नहीं समझते हो आप लोग। तो चलो यार अब बुरा भला कह दिया हो तो इसके लिए माफ़ करना। अब मैं मिलूंगा आपको अगली वीडियो में, अभी के लिए सायोनारा।